हेलो माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप लोग? आई होप कि आप सब लोग बढ़िया हैं, भले चंगे हैं। मैं भी बढ़िया हूँ एंड आप लोगों से एक अपडेट शेयर करनी थी। मैंने इंस्टाग्राम पे एक नया पेज क्रिएट किया है, Kiran Shahppuri एकेडमी, और ये पेज स्पेसिफिकली उन लोगों के लिए है जो टैरो सीखने में इंटरेस्टेड हैं, टैरो में अपना करियर बनाने में इंटरेस्टेड हैं। तो ज़रूर इस पेज को फॉलो करें क्योंकि इसमें बहुत सारी चीज़ें related and connected to learning tarot I will be sharing, exclusive tips, insights, upcoming workshop. इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। हेलो एवरीवन, मैं हूं Kiran Shahppuri और ये है आप लोगों के लिए September 2024 की Love Tarot Reading। तो अगर आप जानना चाहते हैं कि September मंथ में आपके Partner की क्या एनर्जीज होंगी, आप क्या महसूस करेंगे, आप दोनों के बीच में September मंथ में क्या रहेगा, कौन सी छोटी-छोटी सी बातें हैं जिनका ख्याल रख के आप September मंथ की एनर्जीज को बदल सकते हैं, अपनी लव लाइफ को बेहतर कर सकते हैं, तो ये रीडिंग आपके लिए है। और इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, फिर चाहे वो आपका लगन हो, नाम के हिसाब से राशि हो, आपका मून साइन हो या फिर आपका सन साइन हो। तो चलिए जी शुरू करते हैं September 2024 की Love Tarot Reading। चलिए Sagittarius, आप लोगों के लिए देखें कि September 2024 में आपकी लव लाइफ में क्या हो रहा है। मेरे पास यहाँ पे तीन सेट ऑफ कार्ड्स हैं। फर्स्ट सेट ऑफ कार्ड्स में हम आपकी एनर्जीज देखेंगे, सेकंड सेट ऑफ कार्ड्स में आपके Partner की एनर्जीज देखेंगे and third set of cards में हम देखेंगे कि फाइनली September मंथ में क्या हो रहा है। तो आपसे शुरू करते हैं और आपके लिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड मुझे दिख रहा है पॉज। पॉज के लिटरल मीनिंग को देखें तो थोड़े से रुकने की बात करता है, थोड़ा सा एक ब्रेक लेने की बात करता है। और कुछ टाइम से या फिर September स्टार्टिंग में ऐसी ही आपकी एनर्जीज हैं, यानी कि आप आगे इस Relationship में बढ़ने से पहले थोड़ा सा फिर से मैं कहूँगी रुक के चीज़ों को अच्छे से समझना चाह रहे हैं। इक्का दुक्का Sagittarius के लिए हो सकता है कि ब्रेकअप आप करना चाह रहे हैं या you know ब्रेकअप आप कर रहे हैं, लेकिन इन जनरल के लिए अगर मैं देखूं तो Sagittarius पॉज का कार्ड आप लोगों के लिए यही कहता है कि कुछ टाइम से या September स्टार्टिंग में आप एक पॉज लेना चाह रहे हैं, यानी कि थोड़ा सा रुकना चाह रहे हैं, या फिर आपने एक पॉज लिया हुआ है, आप थोड़ा सा रुक गए हैं और इसके लिए सब Sagittarius के लिए डिफरेंट रीजंस रहेंगे। लेकिन पॉज के ऊपर हेरोफेंट रिवर्स का कार्ड कहता है सोसाइटी, रिलीजन, घर के कोई बड़े या फिर आपका कोई स्ट्रॉन्ग बिलीफ सिस्टम, आपके Partner का कोई स्ट्रॉन्ग बिलीफ सिस्टम, या फिर आपकी तरफ से किसी चीज़ को लेकर एक ज़िद या Partner की तरफ से किसी चीज़ को लेकर एक ज़िद ज़्यादा रीज़न रहता हुआ दिख रहा है आपके पॉज लेने का, आपके थोड़ा सा रुक के चीज़ों को और समझने का। एंड मिड अगस्त सॉरी September के लिए डेविल रिवर्स का कार्ड कहता है कि आपने पॉज ले तो लिया लेकिन आपके लिए बड़ी मुश्किल हो रही है, एक स्ट्रेस टेंशन आप महसूस कर रहे हैं, Partner के लिए बहुत ऑब्सेसिव पॉजेसिव एनर्जीज भी आप महसूस कर सकते हैं। बहुत ज़्यादा आपके Partner आपके मन पे, आपके दिल पे हावी होते हुए दिख रहे हैं। होता है ना कभी-कभी हम जितनी कोशिश करते हैं सामने वाले को अपने माइंड से निकालने की, उतना ही हमारा माइंड उनकी तरफ जाता है। तो कुछ ऐसी भी एनर्जीज हो सकती हैं। कुछ Sagittarius के लिए हो सकता है फिजिकल इंटीमेसी, फिजिकल कनेक्ट आप अपने Partner के साथ चाह रहे हैं। और यहाँ पे देखिए डीपर लेवल के लिए लॉन्ग टर्म का कार्ड कहता है कि आपने पॉज लिया हुआ है, आप थोड़ा सा अगेन मैं कहूँगी चीज़ों को और समझना चाहते हैं आगे बढ़ने से पहले, लेकिन मन ही मन आप अपने Partner के साथ लॉन्ग टर्म Relationship चाहते हुए दिख रहे हैं। मन ही मन आपको ऐसे लग रहा है कि बस you know ये Partner आपकी लाइफ में हमेशा के लिए रहें। और देखिए काफ़ी एक कॉन्फ्लिक्टिंग सी एनर्जीज़ हैं और शायद इसीलिए यहाँ पर सिक्स ऑफ सोर्ड्स रिवर्स का कार्ड कहता है कि आप काफ़ी स्टक महसूस कर सकते हैं September मंथ में या फिर एंड September में, जहाँ पे आप कुछ चीज़ों से मूव ऑन करना चाहते हैं, कुछ चीज़ों को पीछे छोड़ के आगे बढ़ना चाहते हैं। यहाँ पे सिंपली कुछ Sagittarius के लिए उनके ख्याल हो सकते हैं, उनकी थिंकिंग हो सकती है, उनका बिलीफ सिस्टम हो सकता है, या फिर कोई जगह भी हो सकती है, या you know again कोई भी चीज़ हो सकती है। इक्का दुक्का के लिए Relationship भी हो सकता है जिसको छोड़ के आप आगे बढ़ना चाहते हैं, लेकिन ऐसा कर नहीं पा रहे हैं, आप कहीं आगे नहीं बढ़ पा रहे हैं। और डीपर लेवल के लिए अनकंडीशनल लव का कार्ड कहता है आपको एंड September में ऐसा लग सकता है कि भाई आपके मन में आपके Partner के लिए अनकंडीशनल लव है, बेइंतहा प्यार है। इस चीज़ का एहसास, इस चीज़ की रियलाइजेशन और ज़्यादा आपको एंड September में रहती हुई दिख रही है। एंड हो सकता है इन द प्रोसेस कुछ Sagittarius थोड़े से कंट्रोलिंग, थोड़े से डोमिनेटिंग हो रहे हैं, लेकिन ज़्यादा मुझे दिख रहा है कि एक स्ट्रेस टेंशन आप महसूस कर रहे हैं और बहुत एक ऑब्सेसिव पॉजेसिव एनर्जीज अपने Partner के लिए महसूस करते हुए दिख रहे हैं। और अब देखते हैं कि आपके Partner की क्या एनर्जीज हैं। तो देखिए आपके Partner के लिए यहाँ पे सबसे पहले कार्ड्स मुझे दिख रहे हैं needing space and the hermit. और आपके Partner भी कहीं विड्रॉ करना चाह रहे हैं या फिर कर रहे हैं। अब देखिए यहाँ पे रीज़न सब Sagittarius के Partner के लिए डिफर करेगा, लेकिन मैं अगर आपकी एनर्जीज देखूं Sagittarius तो आपने एक पॉज लिया हुआ है, ब्रेक लिया हुआ है। जाहिर सी बात है ये एक बहुत बड़ा रीज़न रह सकता है कि आपके Partner भी उतने एक्शन, उतने इनिशिएटिव्स नहीं ले रहे हैं, एक अकेलापन या तो महसूस कर रहे हैं या फिर एक अकेलापन चाह रहे हैं। बहुत ज़्यादा एक इंट्रोस्पेक्टिव एनर्जीज में भी रहते हुए दिख रहे हैं, किसी चीज़ को खोजते हुए, ढूंढते हुए भी रहते हुए दिख रहे हैं। नीडिंग स्पेस का कार्ड कहता है हो सकता है कि वो कहीं ट्रैवल कर लें या फिर थोड़ा आपसे डिस्टेंस करें। अब यहाँ पर देखिए मैं ये बिल्कुल भी नहीं कह रही हूँ कि वो आपसे प्यार नहीं करते हैं या फिर उनके मन में आपके लिए फीलिंग्स नहीं है, क्योंकि ऐसा कार्ड्स मुझे नहीं कह रहे हैं। कार्ड सिर्फ ये कह रहे हैं कि एक अकेलापन महसूस कर रहे हैं, चाह रहे हैं, थोड़ा सा विड्रॉ कर रहे हैं।
और कहीं एक स्पेस भी अपने लिए चाहते हुए दिख रहे हैं। मिड September के लिए यहाँ पे डेथ का कार्ड कहता है कि कुछ चीज़ों को एंड करके नए सिरे से अपनी लाइफ में चीज़ों को शुरू करना चाहते हैं। अब देखिए यहाँ पे डेथ का कार्ड आपके Partner के लिए सब Sagittarius के लिए डिफर करेगा। कुछ के लिए हो सकता है कि आपके Partner इस Relationship को ही एंड करके आगे बढ़ना चाहते हैं, अपने लिए, अपनी पर्सनल लाइफ के लिए एक नई शुरुआत चाहते हैं। कुछ के लिए हो सकता है जो भी मसले हैं, जो भी इश्यूज़ आप दोनों के बीच में चल रहे हैं, उनको एंड करके आपके साथ एक नई फ्रेश स्टार्ट करना चाहते हैं। क्योंकि यहाँ पे ग्रोथ का कार्ड है तो ज़्यादा मुझे दिखता है जो भी प्रॉब्लम्स हैं, इश्यूज़ हैं, मसले हैं, उनको एंड करके आपके साथ एक नई बिगनिंग करना चाहते हैं। ग्रोथ यहाँ पर यही कहती है कि भाई उनको ऐसा लगता है कि इस Relationship में बहुत पोटेंशियल है, थोड़ा सा भी अगर इसे नर्चर किया, थोड़ा सा भी अगर अटेंशन दी, लव केयर मिला, तो ये Relationship बहुत अच्छे से ग्रो कर सकता है, बहुत अच्छे से you know इसमें एक ब्यूटीफुल एनर्जीज रह सकती हैं, आप दोनों का प्यार ग्रो कर सकता है, आप दोनों की अंडरस्टैंडिंग बढ़ सकती है, आप दोनों का बॉन्ड बहुत ही ब्यूटीफुल या मैं कहूँगी और ज़्यादा ब्यूटीफुल आगे जाकर हो सकता है। बस थोड़ा सा नर्चर करने की ज़रूरत है, थोड़ा सा इसको लव केयर के साथ अटेंशन देने की ज़रूरत है। तो देखिए मन ही मन अगेन मैं कहूँगी इस Relationship को नेक्स्ट लेवल पर लेकर जाना चाहते हैं, लेकिन सरफेस लेवल के लिए पेज ऑफ सोर्ड्स रिवर्स का कार्ड कहता है थोड़ा सा उनका कम्युनिकेशन ब्लंट हो सकता है, स्ट्रेट फॉरवर्ड हो सकता है, थोड़े से इरिटेटिंग हो सकते हैं, फ्रस्ट्रेटिंग हो सकते हैं और कहीं you know एक सरकास्टिक वे में भी आपसे बात कर सकते हैं, कहीं लॉजिकली भी चीज़ों को एंड September में वो डील करते हुए दिख रहे हैं। और अब देखते हैं कि September मंथ में क्या हो रहा है। तो देखिए September स्टार्टिंग के लिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड है कॉन्फ्लिक्ट, और ये कार्ड टेंशन एंड आर्ग्यूमेंट्स की बात करता है। तो आप दोनों के बीच में छोटे-मोटे इश्यूज, छोटी-मोटी चीज़ों को लेकर आर्ग्यूमेंट रह सकती है, डिफरेंस ऑफ ओपिनियन रह सकता है, और इसीलिए या फिर अदरवाइज भी फोर ऑफ वॉन्ड्स रिवर्स का कार्ड कहता है कि बहुत एक स्ट्रॉन्ग कनेक्शन होने के बावजूद भी, बहुत एक अच्छी कंपैटिबिलिटी आप दोनों के बीच में होने के बावजूद भी किसी लेवल पे एक डिस्टेंस आ रहा है, कुछ चीज़ें डिले हो रही हैं। अगर आपका मिलने का प्रोग्राम था या फिर वेकेशन पे जाने का प्रोग्राम था, वो डिले होता हुआ दिख रहा है। अगर मैरिज के बारे में आपने सोचा था, इंगेजमेंट के बारे में आपने सोचा था या फिर प्लानिंग थी, तो वो भी कहीं डिले हो रहा है या आप लोग ही किसी लेवल पे पोस्टपोन कर रहे हैं। और आप दोनों की एनर्जीज मैं देखूं Sagittarius तो कहीं You know आप दोनों ही रिस्पॉन्सिबल हैं इस डिले के, या फिर जो भी आपने प्लान किया था, अगेन मैरिज, एंगेजमेंट, वेकेशन या मिलना एक दूसरे से, उसका पोस्टपोन होना, इसके लिए फिर से मैं कहूँगी आप दोनों ही रिस्पॉन्सिबल रहते हुए दिख रहे हैं। एंड मिड September के लिए क्वीन ऑफ कप्स रिवर्स का कार्ड कहता है बहुत इमोशनल आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक हो रहे हैं, मूड स्विंग्स हो रहे हैं, बहुत इमोशनली कभी लो कभी ठीक महसूस कर रहे हैं। मेनी ऑप्शंस का कार्ड कहता है हो सकता है मन ही मन आप दोनों या आप दोनों में से किसी एक को लग रहा है भाई और ऑप्शंस देख लेते हैं और भी लोगों से कनेक्ट कर लेते हैं और भी लोगों से बात कर लेते हैं। लेकिन देखिए एंड September के लिए टू ऑफ कप्स रिवर्स का कार्ड कहता है कि एक डिस्टेंस आप दोनों के बीच में आ रहा है और रिग्रेट का कार्ड कहता है कि आप दोनों या आप दोनों में से किसी एक को काफ़ी रिग्रेट रह सकता है। होता है ना कभी-कभी हम कोई एक एक्शन ले लेते हैं, इनिशिएटिव ले लेते हैं, कोई चीज़ कह देते हैं, कोई बात कर देते हैं और बाद में हमें लगता है कि काश ऐसा ना किया होता, उस टाइम पे हमें नहीं समझ में आ रहा था हमने क्यों ऐसा किया। और आप दोनों के ही मैं कार्ड्स देखूं तो कहीं बहुत एक आपस में बातचीत नहीं होती हुई दिख रही है, इंटरैक्शंस नहीं होते हुए दिख रहे हैं। आपके लिए क्लियरली मैंने कहा आपने एक पॉज लिया हुआ है या फिर लेना चाह रहे हैं। और कहीं एंड September में देखिए रिग्रेट का कार्ड कहता है जो भी आप अभी कर रहे हैं September स्टार्टिंग में करेंगे उसको आप एंड September में रिग्रेट कर सकते हैं। तो देखिए कार्ड्स गाइडेंस के लिए होते हैं और अगर आप पहले से ही ये रीडिंग देख रहे हैं और आपको भी कुछ ऐसा ही आपके Relationship में लग रहा है तो जो भी करें बहुत सोच समझ के करें। इस चीज़ का खास ख्याल रखें कि ऐसी कोई बात, ऐसी कोई हरकत आप ना कर दें जिसको बाद में आप रिग्रेट करें। तो फिर से कहूँगी बहुत सोच समझ के, बहुत विजडम के साथ चीज़ों को डील करें, क्योंकि आप पहले से ही कार्ड्स में चीज़ों को देखकर कहीं you know उस मंथ की एनर्जीज़ को बदल सकते हैं, Relationship में चीज़ों को बेहतर कर सकते हैं। तो ये एक गाइडेंस ज़रूर आप इस रीडिंग से लें। तो ये था Sagittarius आप लोगों के लिए September 2024 की लव Tarot Reading. और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।